गुड इवनिंग, कैसे हो आप? अपन एक छोटा सा टॉपिक डिस्कशन करते हैं आपके लिए, फिर न्यूट्रिशन का एक छोटा सा टॉपिक लेके आए हैं। अपना न्यूट्रिशन का जो टॉपिक है वो क्या है? न्यूट्रिशन का तो storage and preservation of foods. मतलब अपने में इसका मतलब है कि स्टोरेज, संरक्षण एंड परिरक्षण। स्टोरेज कैसे करते हैं फूड का और उसका कैसे प्रिजर्वेशन करते हैं, मतलब कैसे उसका संरक्षण करते हैं। सीधा मतलब है ये अपना एक फूड है, सॉरी ये फूड है, इसको कैसे अपन स्टोर करके रख सकते हैं, स्टोर करके रख सकते हैं। इसी के कंटिन्यूटी में अपन डिस्कशन कर रहे हैं कि जो अपना फूड है उसको स्टोरेज कैसे करते हैं और कैसे उसको लॉन्ग टाइम तक, जैसे फूड की क्वालिटी क्वांटिटी खराब नहीं हो, उसी की कंटिन्यूटी में अपन रखते हुए अपने एक छोटा सा टॉपिक पढ़ते हैं। आपके एग्जाम में ये क्वेश्चंस बहुत बार आते हैं कि फूड के ऐसे कौन से कंटेंट हैं या कौन से मेथड्स हैं, methods of preservation of food, methods of storage oblique और preservation of food, preservation of food, ये क्वेश्चन इस, इसके अंदर बनता है। तो इसके अंदर अपन कंटिन्यूटी में लेके आते हैं कि जो पदार्थ है मोस्टली इसका क्या है कि जो खाना क्या हो या जो फूड क्या हो लॉन्ग टाइम तक, लंबे समय से क्या हो, लंबे समय तक क्या हो स्टोर करके रख सके अपन उसको बाहर। जैसे अचार है, एग्जाम्पल की अपन अगर बात करें तो पिकल, पिकल है जिसको आप अचार बोलते हो, वो अचार एक बार डालने के बाद लॉन्ग टाइम तक क्या हो रह सकता है, वो इस अपन को यूज में ले सकते हैं, उसकी क्वांटिटी में भी कोई डिफेक्ट नहीं पड़ता है। वही चीज़ अपन पढ़ रहे हैं। तो अपन पहले स्टोरेज एंड प्रिजर्वेशन का मीनिंग अपने समझ में आया, आपको समझ में आया होगा। अपने बहुत शॉर्ट एंड स्वीट में इसको डिस्कशन किया है। नेक्स्ट इसी की कंटिन्यूटी में आता है कि भोजन के संग्रहण, स्टोरेज और परीक्षण के अर्थ में उन सभी विधियों में जिसके माध्यम से खाद्य पदार्थ अधिक समय तक सुरक्षित रखा जा सकता है, हानिकारक जीवाणु से बचाया जा सकता है। मतलब लंबे टाइम तक अपन उसको स्टोर करके रखें जिससे वो खाना क्या हो, स्पॉइल्ड या डिस्ट्रॉय नहीं हो, उसको अपन प्रिजर्वेशन ऑफ फूड कहते हैं। ये आपके इंट्रोडक्शन में इतना सा टॉपिक में अपने पढ़ा। सेकंड पढ़ते हैं इसका क्या उद्देश्य है, जो संरक्षण या परिरक्षण का महत्व है कि उसका क्या उद्देश्य है, क्या महत्व है या क्या उद्देश्य है। आपको ये भी अपन जैसे क्या इंपॉर्टेंस है उसके बारे में अपन इसको क्या करते हैं, डिस्कशन करते हैं। तो अपन पॉइंट टू पॉइंट डिस्कशन, किसी भी मौसम सभी प्रकार के फल भोज्य पदार्थ को प्राप्त करना, मतलब स्टोर हाउस में, जैसे अपन स्टोर हाउस है, स्टोरेज अपन बोलते हैं, स्टोरेज में रख के अपन को जैसे फ्रूट्स हैं या अपने जो वेजिटेबल्स हैं इन वेजिटेबल्स को अपन क्या करते हैं, लॉन्ग टाइम तक अपन को या लंबे समय तक, लंबे समय तक अपन क्या कर सकते हैं, इसको स्टोर करके रख सकते हैं और ये खराब नहीं होती। सेकंड अपने इसका क्या क्या फायदा है इसका या क्या इसका उद्देश्य है कि भोजन के रंग रूप और स्वाद को आकर्षक बनाए रखना। कि अपन उसको क्या कहते हैं, जैसे अचार है कितना सुंदर होता है, खाने में क्या मजा आता है, तो उसके स्वाद, स्वाद का मतलब ऐसे बोल सकते हैं टेस्ट और कलर है, उसको बनाए रखने के लिए अपन काम आते हैं। खाद्य पदार्थों को भविष्य में प्रयोग में कर सकते हैं, जैसे अपने गेहूं में उसको लॉन्ग टाइम तक अपन रोक के रख सकते हैं, सब्जियों को रोक सकते हैं, तो उनको अपने लंबे टाइम मतलब फ्यूचर भविष्य में उसको क्या कर सकते हैं, रोक के रख। जैसे प्याज है उसको स्टोर हाउस में रख दिया तो उसको क्या करते हैं, जब अपन को जरूरत हो छः महीने में बारह महीने तब उसको अपन यूज में ले सकते हैं। इसको अतिरिक्त निर्यात के लिए, अतिरिक्त उत्पादन का निर्यात करना आता है तो उसको एक दूसरे स्थान से खाद्य पदार्थों को भेज सकते हैं। अगर वो तुरंत खराब हो जाएगा तो क्या होगा, उसकी कोई वैल्यू नहीं रहेगी, वो तो स्पॉइल्ड हो जाएगा। तो इनको बनाए रख और खाद्य पदार्थों की गुणवत्ता बनाए रखने के लिए भी अपन क्या करते हैं, स्टोरेज करते हैं। जैसे आपने देखा होगा ये जैसे मिल्क है तो मिल्क का एक पाउडर भी आता है, मिल्क पाउडर आपने सुना होगा ना, जिसे अपन क्या बनाते हैं, दूध बना सकते हैं। ये दूध क्या होता है, इसको भी अपन इसी टेक्निक या मेथड से अपन को बना के रख सकते हैं। ये भी अपन आगे इसके बारे में अपन डिटेल से पढ़ेंगे। नेक्स्ट अपन पढ़ते हैं कि क्या कारण है कि भोजन खराब होने के क्या कारण हो सकते हैं, मतलब क्या कॉजेज है, कॉजेज ऑफ फूड स्पॉइलेज, मतलब कॉजेज ऑफ फूड स्पॉइलेज में क्या है कि जो अपने फूड अपने बना रहे हैं या जो अपने फूड प्रिपेयरिंग किया है उस फूड को क्या कारण है कि वो अपना खाना अपने कारण है ड्यू टू डिहाइड्रेशन। इससे तो खाना क्या, अगर आदमी में डिहाइड्रेशन होता है वो भी खराब हो सकता है। तो पहला कारण है इसका निर्जलीकरण द्वारा। नेक्स्ट है कीटों द्वारा निर्जलीकरण या ड्यू टू डिहाइड्रेशन। डिहाइड्रेशन का मतलब है पानी की कमी। इधर मैं लिख देता हूँ पानी की कमी। अगर पानी की कमी हो जाए तो क्या होगा, निर्जलीकरण डिहाइड्रेशन हो जाता है, जिससे खाना क्या है खराब हो। सेकंड कीटों द्वारा ड्यू टू इंसेक्ट, मतलब जो कीड़े हैं वो अपने खाने को खराब कर सकते हैं। नेक्स्ट सूक्ष्म जीवों जीवाणु द्वारा ड्यू टू माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जो अपने माइक्रो ऑर्गेनिज्म है या जो बैक्टीरिया वायरस हैं, जैसे दही में बैक्टीरिया वो अपन को बेनिफिट है, तो उन्हीं से अपन को क्या जो हार्मफुल बैक्टीरिया उससे वो स्पॉइल हो सकते हैं। उष्मा द्वारा मतलब हीट के द्वारा, जैसे हीट का मतलब ताप के द्वारा होता है। जैसे गर्मियों में क्या होता है, अभी गर्मियाँ चल रही हैं तो इन गर्मियों में क्या होगा कि जो अपनी सब्जी है, जो अपन सब्जी बनाते हैं वो क्या होते हैं, जल्दी ही स्पॉइल्ड या ख़राब हो जाती है, तो वो भी अपन किसकी वजह से हीट या ज़्यादा टाइम हार्मोन्स या एंजाइम, ड्यू टू हार्मोन्स और एंजाइम की वजह से भी क्या हो सकता है, इन कारणों से भी अपने भोज्य पदार्थ खराब हो सकते हैं। तो अपने कौन कौन से कॉजेज अपने पढ़े थे कारण जिसकी वजह से भोज्य पदार्थ खराब होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। पहला आपने पढ़ा था डिहाइड्रेशन और निर्जलीकरण, सेकंड इंसेक्ट और कीटों द्वारा, थर्ड अपने माइक्रो ऑर्गेनिज्म सूक्ष्म जीवाणु द्वारा, नेक्स्ट टेम्परेचर या हीट और उष्मा के द्वारा भी हो सकते हैं, नेक्स्ट हार्मोन्स एंड एंजाइम जिसको हार्मोन्स और एंजाइम कहते हैं उससे भी क्या हो सकता है, फूड अपना जल्दी खराब हो सकता है। अब सेकंड अपन नेक्स्ट पढ़ते हैं कि इसकी कौन कौन सी मेथड्स हैं संरक्षण की घरेलू विधियाँ, मेथड स्टोरेज ऑफ प्रिजर्वेशन। तो इसकी घरेलू विधियाँ या विधि क्या है, कौन कौन सी विधियाँ हैं, इसके बारे में अपन पढ़ेंगे कि अपन जो भी फूड स्टफ्स हैं उसकी ऐसी कौन सी विधि है, कौन सी विधि का सीधा मतलब है कौन कौन से अपन को मेथड यूज में लेने हैं जिसकी वजह से क्या अपना खाना खराब नहीं हो। जैसे आप देखते हैं कि जो भी खाना खराब नहीं हो तो आप क्या फ्रीज के अंदर खाना रख देते हैं तो वो क्या होता है कुछ दिनों तक खराब नहीं होता है, क्योंकि ठंड के अंदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या होता है, जैसे अपन बात करें मोस्टली माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या होता है, 20 डिग्री टेम्परेचर अगर से लोअर है तो उसके माइक्रो ऑर्गेनिज्म का क्या होता है, ग्रोथ नहीं होता है। ग्रोथ का मतलब उसमें बढ़त नहीं होती है, तो बढ़त नहीं होगी तो इस वो उनका लेवल बढ़ेगा नहीं और अपना फूड क्या वो खराब नहीं होगा। तो पहली टेक्निक है अपने कोल्ड मेथड, ठंडी विधियाँ या कोल्ड स्टोरेज आप जिसको बोलते हो, इसके अंदर वैक्सीन को भी अपन क्या कोल्ड स्टोरेज में रखते हैं। नेक्स्ट है किसी चीज़ को सुखाकर, जैसे अपने यहाँ पे इसकी बात करी ठंडी विधि या जैसे कोल्ड मेथड की अपन बात करें तो ये अपना कौन सा आता है, फ्रीज आता है या ठंडी जगह में अपन रख सकते हैं। नेक्स्ट है ड्राइंग। ड्राइंग का मतलब होता है सुखाना, या अपन जैसे क्या होता है जो भी अपना खाना है उसको सुखाकर या ड्राइंग करके भी अपन बना सकते हैं। जैसे आपने देखा होगा घर के अंदर धनिया, अपने मेथी, पालक, इनको सुखा कर रखते हैं और जब अपन को वो सीजन आती है तब इनको सुखा लेते हैं, बाद में जब ज़रूरत के अनुसार अपन उसको क्या करते हैं उससे वेजिटेबल प्रिपेयर कर सकते हैं। ऐसे बोल सकते हैं कि मोस्टली जो अपना वेजिटेबल्स है तो उससे अपन को इसमें बना सकते हैं। बना सकने का मतलब सीधा क्या है कि जिस टाइम अपन को ज़रूरत होगी या जब इसकी ज़रूरत होगी तब अपन इसको खाना प्रिपेयर कर सकते हैं। या मसाले जैसे होते हैं, मछली होती है। थर्ड अपने क्या यूज ऑफ फूड एडिटिव्स, कि जो भोज्य पदार्थ हैं उसके अंदर कुछ केमिकल्स मिला देते हैं, उनकी वजह से भी क्या होता है कि फूड को लॉन्ग टाइम तक रखा जाता है। जैसे अपन का आता है जो भी साइट्रिक एसिड या नींबू मिला देते हैं उसकी वजह से हो सकता है, जैसे हल्दी बनेला है, केसर मिला देते हैं उससे, सेफ्रॉन है, सिरका है या इलायची है, ये मिला देने की वजह से, या तेल मिला देते हैं अपन को, या गुड़ वगैरह मिला देते हैं, या जेली मिला देते हैं, या मुरब्बा मिला देते हैं, तो इनकी वजह से क्या होता है अपना फूड क्या है वो लॉन्ग टाइम तक वो खराब नहीं होता है।
नेक्स्ट उसी की कंटिन्यूटी में आते हैं फॉर्म चेंजिंग, स्वरूप चेंज कर देते हैं। मतलब उस खाने का अपन जो फूड सिस्टम उसका अगर स्वरूप चेंज कर दें तो भी क्या हो सकता है ये अपन को कि लंबे समय तक अपन उसको स्टोर करके रख सकते हैं। सेकंड मेथड है कॉमर्शियल मेथड, वो कहते हैं हाउस होल्ड मेथड थे, ये कॉमर्शियल मेथड है जैसे व्यवसाय के अंदर यूज में लेते हैं। Commercial method of storage and preservation. तो ये कौन कौन से मेथड है, जैसे अपने देखते हैं केनिंग। केनिंग का मतलब होता है बंद डिब्बा, जैसे बंद डिब्बे में दूध आता है उसको 15 से 20 दिन तक रख सकते हैं, ये केनिंग आता है। इस विधि के द्वारा होता है क्या, क्या होता है कि उसको बहुत ज़्यादा टेम्परेचर, ऊंचे तापमान पर गर्म करके कुछ सेकंडों में उसको क्या किया जाता है, ठंडा किया जाता है, और ठंडा करने के बाद में उसको क्या कहते हैं, डब्बे में पैक कर देते हैं। जैसे आपने स्लाइस वगैरह पढ़ते हो, स्लाइस वगैरह लेते हो, फ्रूटी लेते हो, ये क्या है, इनको भी क्या केनिंग बंद डिब्बे में, या मिल्क आता है, मिल्क देखा है ना आपने, जिसको क्या कहते हैं 10 से 15 दिन तक अपन रख सकते हैं, वो इस खराब नहीं होगा। नेक्स्ट है फ्रीजिंग। फ्रीज के अंदर मोस्टली ये बड़े फ्रीज होते हैं जिसके अंदर वेयर हाउस होते हैं या फ्रीजिंग हाउस होते हैं, उसके अंदर कोल्ड स्टोरेज होते हैं, उनके अंदर भी अपन क्या कर सकते हैं कि जीरो डिग्री टेम्परेचर पे, जीरो डिग्री सेल्सियस पे अपन उसको फूड स्टफ को रखते हैं, तो उनको वो क्या स्पॉइल्ड नहीं होते हैं, इसकी वजह से भी इनको रखा जाता है। नेक्स्ट अपन इसकी बात करें तो वो चीज़ आती है डिहाइड्रेशन, मतलब किसी चीज़ को सिखाकर, जैसे सुकेड़ी अपन बनाते हैं या फिर नींबू की सिकोड़ी बना लेते हैं, सॉरी कचरे की काचरे की बनाते हैं अपने न, इसकी क्या बोलते हैं ये आंवला अपन सुखा के लंबे टाइम तक यूज में ले सकते हैं। उसके बाद में नेचुरल तरीके से डिहाइड्रेशन दो प्रकार का हो सकता है। पहला नेचुरल, सूर्य की प्रकृति के थ्रू या सूर्य की धूप में अपन सुखाकर उसको डिहाइड्रेशन कर सकते हैं, मतलब उसका पानी निकाल सकते हैं, और केमिकल रासायनिक केमिकल के थ्रू भी अपन उस पदार्थों का निर्जलीकरण कर सकते हैं। नेक्स्ट उसी कंटिन्यूटी में पढ़ते हैं हीट डिहाइड्रेशन, मतलब उष्मा के लिए उष्मा निर्जलीकरण कर सकते हैं, जिस विधि के अंदर अपन मोस्टली शामिल किया जाता है। और चौथा मेथड या टेक्निक आती है किण्वन द्वारा परीक्षण या प्रिजर्वेशन बाय इरेडिएशन, मतलब गामा किरणें होती हैं उसका उपयोग करके, गामा किरणें का उपयोग करके उसको क्या सकता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को क्या किया जाता है, डिस्ट्रो किया जाता है। ये डिस्ट्रो करने के बाद में क्या खाने को जो अपने फूड स्टेप्स हैं जैसे प्याज, आलू और गेहूं को संग्रहण करके लंबे समय तक कुछ वर्षों तक अपन रख सकते हैं। गर्मी में परिरक्षण, प्रिजर्वेशन बाय हीट, हीट के थ्रू भी, हीट के थ्रू भी अपन कर सकते हैं। जैसे अपन मोस्टली क्या करते हैं कि उसको टेम्परेचर पे ले जाके, एक टेम्परेचर पे ले जाके उसको करेंगे, फिर तो वो लंबे टाइम, कुछ टाइम के लिए अपन क्या कर सकते हैं, उसको स्टोरेज करके रख सकते हैं। नेक्स्ट है जैसे अचार वगैरह है, अचार के अंदर अपन को क्या करते हैं कि नींबू वगैरह या फिर नमक और शुगर, शुगर मतलब जो चीनी है उसको अपन यूज़ में लेकर, चीनी वगैरह को अपन यूज़ में ले लेते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, जैसे चीनी है और अचार में सबसे ज़्यादा क्या होता है, नमक होता है, और अपने जैसे ये क्या बोलते हैं तेज़ मसाला वगैरह, मसाले वगैरह डाले जाते हैं, लेकिन मसालों से क्या होता है वो ख़राब नहीं होता है। एक चीज़ होता है ऑयल होता है, ऑयल भी क्या करता है इनको लंबे टाइम तक रख सकता है। नेक्स्ट सिरके का परीक्षण, प्रिजर्वेशन बाय वेनिजार, मतलब फूड स्टफ में कुछ वेनिजार मिला दिया जाए, केमिकल होता है, इन केमिकल के थ्रू भी अपन क्या कर सकते हैं, उनको लॉन्ग टाइम तक स्टोरेज करके रख सकते हैं। तो नेक्स्ट अपन पढ़ते हैं, ये इतनी अपने टेक्निक्स पढ़ी थी और एक इसके अंदर पाश्चुराइजेशन भी पढ़ा था, मिल्क को अपन पाश्चुराइजेशन के थ्रू या अपन बोल सकते हैं जैसे दूध है उसको अपने ऊपर भी बताया था, मिल्क दूध को लंबे टाइम टाइम में रखने की जो टेक्निक है वह है पाश्चुराइजेशन। पाश्चुराइजेशन ऑफ मिल्क करके उसको दूध को अपन क्या सकते हैं 10 से 15 दिन तक अपन स्टोरेज करके रख सकते हैं। नेक्स्ट उसके बाद में अपन डिस्कशन करते हैं कि ऐसी कौन से इसके प्रिंसिपल्स हैं या संग्रहण के ऐसे कौन से सिद्धांत हैं या हाइजीन है जिसको अपन को फॉलो करना चाहिए। भोज्य पदार्थों को अपन लंबे टाइम तक रखने ऐसे कौन से प्रिंसिपल्स हैं या अपने सिद्धांत हैं जिसको अपन स्टोरेज और हाइजीन के लिए यूज में करते हैं। जैसे फर्स्ट है, कोई भी जैसे फूड स्टफ को लॉन्ग टाइम तक रखना है तो सबसे पहले उसको क्या करते हैं, बंद हवा डिब्बों में क्या करते हैं, एयर पैक्ड, एयर टाइट या एयर पैक्ड कंटेनर में पैक कर देते हैं, जिसकी वजह से जो वायरस बैक्टीरिया माइक्रो अंदर नहीं घुसते और वो नहीं स्पॉइल या ख़राब नहीं होता। नेक्स्ट है उसके संग्रहण के लिए साफ सुथरा होना चाहिए, स्थान साफ सुथरा होना चाहिए। मतलब क्या होता है, जो अपना प्लेस है, प्लेस कैसा होना चाहिए, नीट एंड क्लीन होना चाहिए। नेक्स्ट अपन बात करें कि संग्रहण का स्थान कीटनाशक, जहरीले पदार्थ, दवाइयों से दूर होना चाहिए। मतलब उसके कीटनाशक या इंसेक्टिसाइड्स वगैरह या पेस्टिसाइड्स उसमें नहीं होने चाहिए। तो उसके अंदर क्या भोज्य पदार्थों को प्रयोग करने, प्रयोग पहले करना चाहिए। मतलब ऐसा कहने का उस ये ध्यान रखना चाहिए कि पहले वाले भोजन पदार्थों का मतलब फर्स्ट कम फर्स्ट आउट, जो पहले अपन खाना लेके आए उसको, जैसे जो भी फूड स्टफ रखा है उसको पहले क्या करना चाहिए, यूज में लेना चाहिए, उसको काम में लेना चाहिए, नहीं तो वो एक्सपायरी डेट में होना हो जाता है। नेक्स्ट है जो भी जहाँ भी अपन स्टोरेज करें या जो उनको रख रहे हैं स्टोरेज के उस जगह पे क्या होना चाहिए, स्टोरेज वाली जगह पे क्या होना चाहिए मोस्टली कि कोई भी कीड़े, जीव जंतु, चूहे ये नहीं होने चाहिए। अगर ये अपन स्टोर करने वो रख देंगे तो उनको खा जाएंगे। नेक्स्ट है, संग्रहण वाले स्थान प्राकृतिक प्रकाश या हवा युक्त होना चाहिए, मतलब उसके अंदर हवा युक्त हो, प्रॉपर उसकी लाइटिंग और वेंटिलेशन होगा तो फूड स्टफ क्या होगा, खराब नहीं होगा। नेक्स्ट है, फल और सब्जियों का संग्रहण फ्रिज में उपलब्ध एक टोकरी में ही होना चाहिए। फ्रिज हमेशा छः से सोलह दिन के अंदर डी फ्रॉस्ट करना चाहिए, मतलब उसको नीट एंड क्लीन करना चाहिए, जिसकी वजह से उसके अंदर कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो गया, खराब हो गया है, तो उससे अपन को क्या किया जा सके कि वो कोई बीमारी फैल ना सके। ये अपने इतनी सी पढ़ी थी, क्या पढ़ी थी, इसकी टेक्निक्स पढ़ी थी, टेक्निक्स ऑफ क्या, टेक्निक्स किसकी पढ़ी थी, अडल्ट्रेस फूड की। ये अपन ने भी टेक्निक डिस्कशन करी थी कि कौन-कौन से <clears throat> टेक्निक हैं, जैसे अपने पढ़ा है कि इसके क्या मेथड्स क्या हैं, कौन से इसके प्रिंसिपल्स हैं और इसके क्या बेनिफिट हैं। ये अपने इतनी सी चीज़ पढ़ी थी किसमें, स्टोरेज या स्टोरेज या संरक्षण ऑफ फूड स्टफ्स। नेक्स्ट अपन छोटा सा इसी का टॉपिक पढ़ते हैं कि एक छोटा सा टॉपिक है अपने फूड अडल्ट्रेशन। फूड अडल्ट्रेशन क्या होता है, खाद्य अपरिसरण, फूड अडल्ट्रेशन मतलब जो भोज्य पदार्थ हैं, भोज्य पदार्थों में क्या करना, टॉपिक अपना देखो, टॉपिक से आपको समझना, इसके वर्डिंग से समझता है। फूड का मतलब होता है खाद्य पदार्थ, अडल्ट्रेशन का मतलब मिक्स करना, ठीक हो। अगर भोज्य पदार्थों में लो क्वालिटी का, लो क्वालिटी का सब्सटेंस मिलाकर, मिला दिया जाए, मिला दिया जाए तो उसे अपन क्या कहते हैं, फूड अडल्ट्रेशन कहते हैं, जिससे उसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू क्या हो सकती है, कम हो सकती है। न्यूट्रिटिव वैल्यू, न्यूट्रिटिव वैल्यू क्या हो सकती है उसकी, कम हो सकती है। और ये जो न्यूट्रिटिव वैल्यू उसकी कम हो रही है तो उसकी वजह से क्या हो सकता है, और कई बार अपन फूड अडल्ट्रेशन ऐसे भी कर सकते हैं कि जो लो, लो फूड स्टफ है उसके अंदर हाई उसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू बढ़ाने के लिए भी अपन ऐसा कर सकते हैं।
न्यूट्रिशन वैल्यू बढ़ाने के लिए भी ऐसा अपन कर सकते हैं, लेकिन ऐसा कोई नहीं करता है। इस भारत के अंदर सबसे ज़्यादा जो न्यूट्रिटिव वैल्यू है, जैसे अपन एग्जाम्पल की अपन इसके अंदर बात करें तो दूध के अंदर ये क्या है, दूध या मिल्क है, उसके अंदर क्या मिला दिया जाता है, पानी मिक्स कर दिया जाता है। और पानी मिक्स कर दें तो इसके दूध की क्वांटिटी या क्वालिटी तो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और इसी को अपन क्या फूड अडल्ट्रेशन कहा जाता है। जैसे यहाँ पे लिखा है खाद्य, खाद्य अमिश्रण पदार्थों या वस्तुओं, दूध और पेय पदार्थों अन्य वस्तुओं में मिलावट करना है, इसमें अशुद्ध, सस्ती व घटिया सामग्री का इस्तेमाल किया जाता है। और इसके, इसको बचाने के लिए मोस्टली एक एक्ट बना था, उसका एक्ट का नाम था, क्या एक्ट था, रोकथाम की धारा है, वो है food adulteration, prevention of food adulteration act. एक धारा बनी थी, कब बनी थी, उन्नीस सौ चौवन में। अगर कोई ऐसा करता है तो उसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दिया जाता है, उसको पनिशमेंट या उसको जुर्माना लगाया जाता है। जैसे इसके अंदर मोस्टली क्या, भोज्य पदार्थों में मिलावट, भोज्य पदार्थों में मिलावट या अमिश्रण में निम्न प्रकार प्रवृत्तियां शामिल है। जैसे फर्स्ट टाइम मिलावट करना, मिलावट का मतलब मिक्स करना, वो भी कैसे नॉन न्यूट्रिशनल सब, जैसे कम क्वालिटी का करना। जैसे ये दूध है, दूध में अगर क्या मिक्स कर दिया जाए, पानी मिक्स कर दिया जाए, तो इसको अपन क्या, इसकी क्वांट क्या क्वालिटी कम हो जाएगी, क्वांटिटी मात्रा उतनी रहेगी लेकिन उसकी क्वांटिटी, दूध की जो क्वांटिटी है वो कम हो जाएगी, वो पानी सारे कोई मतलब नहीं है। उसके बाद में झूठे लेबल लगाना भी क्या एक अडल्ट्रेशन आता है, झूठे लेबल लगाना। नेक्स्ट अपन चीज़ है खाद्य पदार्थों में सड़ी गली चीज़ें मिलाना, ये भी एक फूड अडल्ट्रेशन है। वस्तुओं की अदला बदली करना, मतलब उसके अंदर वस्तु के बदल देते हैं, वो भी एक अडल्ट्रेशन है। ब्रांड बदल देना, ये भी एक अडल्ट्रेशन है। खाद्य पदार्थों में जहरीली वस्तुएं मिलाना, ये भी एक अडल्ट्रेशन में आता है। ये अपनी इतनी चीज़ें करती हैं कि जो फूड स्टफ कोई भी अडल्ट्रेशन करता है या मिक्स करता है उसके अंदर, तो वो हो सकता है उस चीज़ के अंदर, जैसे अपन बोल सकते हैं धनिए के अंदर अपन कुछ का हरी चीज़ पीस करके कुछ मिला जिसकी कोई न्यूट्रिटिव वैल्यू नहीं हो, मिर्ची के अंदर ला-, लाल रंग का केमिकल मिला दें, दूध में पानी मिला दें, ये अपने मिलावट में आता है। तीसरी चीज़ है झूठे लेबल लगाना, जैसे अपन कोई भी चीज़ है अच्छी क्वालिटी के किसी दूसरी कंपनी का लगा देते हैं या उस बिक्स डिब्बे में अपन लिख देते हैं इसमें फैट इतना है, कार्बोहाइड्रेट इतना है, ये सारी चीज़ें। नेक्स्ट है कि जो खाद्य पदार्थ हैं उसमें कुछ सली गड़ी चीज़ें उसके अंदर मिक्स कर देते हैं। वस्तुओं की अदला बदली करना, मतलब कुछ चीज़ें जैसे केमिकल की हैं, जैसे प्योर चीज़ें उसमें केमिकल मिला दिया जाता है। जैसे आजकल दूध चल रहा है, कई लोग हमारे नियर बाय बहुत सारे हैं, पनीर चल, चल रहा है लेकिन वो पनीर नहीं होता है, वो भी केमिकल्स के थ्रू दूध बनाया हुआ होता है, उसका पनीर निकालते हैं। कई जगह सोयाबीन का पनीर निकालते हैं, वो ज़्यादा बेटर है। कई ब्रांड बदल देते हैं, एक हाई क्वालिटी कोई कंपनी है उसका लोगो लगाए मार्केट में बेच दिया जाता है। कुछ चीज़ों में जहरीली चीज़ें मिला देते हैं और वो अपने पर्सनल बेनिफिट के लिए ऐसा चीज़ें करते हैं और पर्सनल बेनिफिट करने के लिए लोगों को वो नुकसान पहुंचा सकते हैं। जैसे अपने मैं यहाँ पे एक छोटी सी टेबल लेके आया हूँ, ये जो टेबल है इसके अंदर अपने लिखी हुई कौन कौन सी चीज़ें मिलावट करती हैं। जैसे दाल वगैरह होती हैं, दाल में केसरी दाल मिला दिया जाता है, केसरी दाल सस्ती आती है और दूसरी दालें मिक्स में कर दिया। जैसे दूध के अंदर है पानी मिला दिया जाता है, सेपरेटा मिला दिया, घी निकाल लिया जाता है दूध का। अनाज के अंदर क्या है, मिट्टी, कंकड़, पत्थर या अनाज के टुकड़े टूटे वो मिला।